मैं अभी राजभवन से वापस आया हूँ, मान्य लेटेनेंट गवरनर साहब से मेरी मुलाकात हुई मुलाकात के दोरान मैंने उन्हें नाशनल कॉन्फरेंस, कॉंग्रेस, सीपी एम, आमादमी पार्टी और जिन इंडिपेंडेंट्स के तरफ से नाशनल कॉन्फरेंस को समर्थन की चिठी मिली है उन चिठीों को मैंने लेटेनेंट गवरनर साहब के हवाले की और उनसे गुजारिश की कि जल्द से जल्द वो तारीख मुकरर करें ताकि यहां ओथ लिया जाए और लोगों की चुनी हुई हकूमत अपना काम संभालें अब यह लंबा सिलसला रहेगा क्योंकि ऐसा नहीं है कि एक एलेक्टिट गवर्मन्ट को दूसरे एलेक्टिट गवर्मन्ट का जो है में तबदील होगा सेंट्रल रूल है यूनियन टेरिटरी है और गवर्मनर साब को अपने कागज तयार करके पहले राश्ट्रपती भवन भेजने हैं राश्ट्रपती भवन से वो फिर हो मिनिस्ट्री में जाते हैं हो मिनिस्ट्री अपना उसमें प्रोसीजर करके वो जो उनको अपनी कागजी कारवाई करनी होती है वो सारा करके वापस आजाता है तो फिलहाल हमें ये कहा गया है कि इसमें दो-तीन दिन तो लगी जाएंगे तो अगले हफते ट्यूजडे वेंजडे से पहले मुझे उमीद नहीं है उमीद की जा रही है कि अगर ये सारा जल्दी हो जाता है तो वेंजडे को हम ओच सेरिमनी यहां कर लेंगे अब आभी वो आप फारुक साब से बात करिये इंडिया ब्लॉक के लीडर वो है और इंविटेशन अगर जाएंगे तो उनके तरफ से जाएंगे मुझे जिनको इन्वाइट करना होगा वो अपने तरफ से मैं कल बैठके उन्हें जो है दावत दूँगा लेकिन फिलहाल तो अब ओत की तियारी हो रही है अब डिसकॉशन तो हमारी हो रहती है हम मिलके हकूमत बना रहे है उनका जो है लेटर ओफ सपोर्ट हमें हासल हुआ है और उन्होंने आज अपनी बैठक की उनकी अपनी बैठक में उन्होंने अपने हाई कमांड को इजाज़त दी कि वो सी एलपी का जो है फैसला करें सी ए जरुनी बातें करनी थी को हमने की काफी इंडिपेंडेंट का रहे हैं और जो बाती है वो भी जॉइन करेंगे ऐसा कुछ नब ऐसी बात नहीं है यह आम तोर पे वही लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं जो पहले भी हमारे साथ जुड़े हुए थे एकाद को छोड़के य लड़के गए और जीत गए अब वो अपने नैशनल काउन्फरंस के साथ में वापस आना चाहते हैं और एक आद ऐसा है जो नैशनल काउन्फरंस में रहके हमारे साथ एक नहा रिश्टा काइम करना चाहता है जिसकी हमने सरहाना की जिसकी हमने जिसको हमने वेलकम किया और इन्हें लोगों के वोट हासल हुए क्योंके लोगों की उमीद हैं कि उनके इलाकों में काम होंगे और मेरा फर्ज बनता है कि उनके मैं जो है हाथ पकड़ के उनके इलाकों में उनकी मदद करूँ